अर्माधवन की रोकेटरी फिल्म काफी कम स्क्रिन पर रिलिज हुई थी लेकिन अच्छी फिल्म होने की वज़े से ये फिल्म बोक्स ओफिस पर करती जा रही है सांदार कमई तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रोकेटरी फिल्म के सुरुवाती चार दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे फिल्म ने सभी भासाओं से अब तक कितने करोड रुपे कमाई तो शली ये दोस्तों सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा विडियो दोस्तों बायोपिक ड्रामा फिल्म रोकेटरी जिस फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया है आर माधवन ने और इस फिल्म के लीडिंग श्टार कास्ट में आर माधवन ही नजर आ रहे हैं फिल्म में हमें सारुक खान और तमिल सुपरिश्टार सूरिया का केमियो देखने को मिल रहा है बताद दोस्तों 45 करोड के बजट में बनी रोकेटरी फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलगू, मलियालम, कन्नडा और इंगलिस टोटल 6 भासाओं में रिलिज किया था अब फिल्म को पहले दिन बॉक्स ओफिस पर कोई खास कमई नहीं मिली थी लेकिन जितनी लोगों ने इस फिल्म को देखा सब ने इसकी जम कर तारिप की और अच्छे रिव्यूस के चलते इस फिल्म के कलेक्सन पहले दिन से जादा दूसरे दिन दूसरे दिन से ज़्यादा तीसरे दिन रहे और चोथे दिन भी ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर काफी बढ़िया कमाई कर चुकी है तो अगर बात करें फिल्म के डेवाइस ग्रोस कलेक्शन के बारे में तो दोस्तो रोकेटरी फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया ग्रोस कलेक्शन किया था दो करोड तीन लाख रुपे का वही दूसरे दिन तीन करोड पचास लाख रुपे तो तीसरे दिन संडे होने की व प्रेपल लाक रुपे का हो चुका था अब बात करें फिल्म के चोथे दिन के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तो जादा तर बोल्यूड और साउथ की फिल्मों के चोथे दिन से जो कलेक्शन है वो काफी कम हो जाते हैं लेकिन यहाँ पर दोस्तो रोकेटरी फिल्म की जो ताविक रोकेटरी फिल्म अपने चोथे दिन इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर रही है लगभग 2 करोड़ 10 लाक रुपे इसी के साथ दोस्तो रोकेटरी फिल्म का सुरुवाती 4 दिनों के अंदर ओल इंडिया ग्रोस कलेक्शन हो रहा है 12 करोड 63 लाक रुपे का बताना ने जिस तरह से सोमवार वोकेटरी फिल्म से लिए उसे देखकर लग रहा है कि ये फिल्म आने वाले 2-1 हपते तक बोक्स ओफिस पर अच्छी खासी चल जाएगी और फिल्म का लाइफटाइम कलेक्शन सायद 50 करोड के आकड़े तक भी जा सकता है